परम्त्रीच जो एकीकरण का हमारा विजन है अगर हम भारत देश की बात करें तो भारत में विविन भासाई हैं अलग अलग प्रकार के लोग रहते हैं भासाई अलग जातियां धर्म और विविन चीजें तो आप उन लोगों को क्या message देना चाहेंगे, जो एकी करण के मार्ग में अपने कुंठित मन के साथ बांधाई उत्पन करते हैं, उन लोगों को क्या message देना चाहेंगे, कि हम unified host के? वारत एक राष्ट्र है, भारत एक देश है, विविधिताओं का देश है, और भी बहुत सारे देश है, जैसे मैं तो उस्ट्रेलिया से हूं, वो भी पूरी विविधिताओं का देश है, मेरे को नहीं पता कि शायद कोई भी ऐसा country होगा जहां से Australia में लोग नहीं रहते हैं चोटा सा population है तो वहाँ विवित्ता और भी जादा है भाशाएं और जादा है खान पान और जादा है विवित्ता में एकता कैसे हो आपका प्रश्णी है कि वो change कैसे हो विवित्ता में एकता मेरे हिसाब से या तो आपको अपने मन को change करने से आएगी या आपकी शिक्षा से आएगी तो शिक्षा का आधार एक होना चाहिए शिक्षा जब बच्पन से बच्चों में सस्कार डालती है तो उस शिक्षा का आधार एक होना चाहिए ताकि वो विविन्नता विविन्नता ना लगे और इसके लिए जो भी प्रशासनिक अवस्था है जो भी विवस्था है वो उसके लिए जिम्मेवार है तो एक तरीका तो यह दूसरा मन को change करने का मन को बदलने का और उसका तरीका अध्यात्मिकता है अगर आप spirituality में बिना किसी बाधा के बिना किसी रोक टोक के पूरी सच्चाई और इमानदारी के साथ विश्वास करेंगे और ऐसी feeling आपके अंदर आए कि एकी करन की जो हमारा mission है जब मैं एकी करन की बात कर रहा हूँ आप कोई भी हैं किसी भी धर्म से हैं किसी भी राश्टर से हैं किसी भी जाती, संप्रदाय, राजनितिक व्यवस्था किसी से भी हैं अगर मेरे को आप में प्रमात्मा की वही एनर्जी नजर आ रही है जो मेरे अपनी किसी खास में नजर आ रही है तो द्विश, कलेश, वैर्भाव सब अपने आप कितम हो जाएगा तो अपनी सोच को बदलना और शिक्षा की व्यवस्था के मार्ध्यम से जो संस्कारों की नीव रखी जाती है जब आप बड़े हो रहे होते हैं उस नीव को ठीक करना इन दो मार्ध्यम से मेरे हिसाब से यह सब मुमकिन है